नमस्कार साथियों, हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। प्रजापति कुम्हार समाज में समय समय में ऐसी महान विभूतियों ने जन्म लिया है जिन्होंने न केवल समाज बल्कि देश का नाम रोशन किया है। इन्हीं में से एक है संतराम बी ए, जिन्होंने देश की विषमता भरी जातीय व्यवस्था, रूढ़िवादिता, पाखंडवाद, अंधविश्वास के खिलाफ आवाज़ उठाई। जाति और वर्गविहीन समाज के निर्माण के लिए अपनी कलम चलाई। संतराम बी ए ने सौ से अधिक पुस्तकें लिखी हैं तथा कई पत्र पत्रिकाओं के संपादक भी रहे हैं। संतराम बी ए का जन्म पंजाब के होशियारपुर जिले के बस्ती गांव में 14 फरवरी अठारह सौ सतासी में कुम्हार समाज में हुआ। इनकी प्रारंभिक शिक्षा बजवाड़ा के हाई स्कूल में हुई। इसके बाद 1909 में इन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से बीए पास किया। इनके समय में बीस बीए पास करना बहुत ही बड़ी बात हुआ करती थी, इसीलिए लोगों ने उन्हें संतराम बीए कहना आरंभ कर दिया। तभी से इनका नाम संतराम बीए हो गया। संतराम बीए ने अपने नाम के साथ कभी जाति का उल्लेख नहीं किया, क्योंकि वे जाति व्यवस्था और वर्ग व्यवस्था के सख्त खिलाफ थे। संतराम बीए का विद्यार्थी जीवन से ही समाज के कार्यों में अत्यधिक रुचि थी। आगे जाकर वे स्वामी दयानंद सरस्वती और सदानंद के विचारों से प्रभावित हुए और आर्य समाज में शामिल हो गए। इसके बाद वे परमानंद के संपर्क में आए। फिर दोनों ने मिलकर 1922 में जाति पाति तोड़ो मंडल की स्थापना की, जिसके प्रधान परमानंद बने तथा संतराम इसके सचिव बने। धीरे धीरे जाति तोड़क मंडल का दायरा बढ़ने लगा और पंजाब की सीमाओं को पार करते हुए देश भर में इसकी शाखाएं खुलने लगी। मंडल के प्रयासों सैकड़ों अंतर्जातीय विवाह भी हुए, जिसके चलते कई बार इन्हें विरोध का सामना भी करना पड़ा। संतराम ने अपनी संतानों का विवाह जाति पाति के भेदभाव से ऊपर उठकर किया। मंडल के तत्वाधान में 1936 में वार्षिक अधिवेशन का आयोजन रखा गया। अध्यक्षीय भाषण के लिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को लाहौर बुलाया गया था, जिसमें सहमति नहीं बन पाने के कारण अधिवेशन को निरस्त कर दिया। संतराम बीए के द्वारा 1948 में लिखी गई किताब हमारा समाज काफ़ी चर्चित रही। इसमें उन्होंने हिंदू समाज में हलचल मचा दी थी। इसके कई ऐतिहासिक घटनाओं के माध्यम से हिंदू समाज में व्याप्त रूढ़िवादिता पर कटाक्ष किया गया था। संतराम के द्वारा लिखे जाने वाले लेख उस समय की सभी पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित होते थे। संतराम बीए ने उर्दू में स्वयं की एक पत्रिका निकाली थी, जिसका नाम था क्रांति। इसके अलावा उन्होंने कई पत्र पत्रिकाओं का संपादन भी किया। जालंधर विश्वविद्यालय की पत्रिका का भी उन्होंने संपादन किया। वैदिक संस्थान की पत्रिका विश्व ज्योति का भी उन्होंने संपादन किया। संतराम बी ए ने 31 मई 1988 को अपनी बेटी गार्गी चड्ढा के यहाँ अंतिम सांस ली। साथियों, आज हम उन्हें उनके साहसिक कार्यों के लिए कोटि कोटि नमन करते हैं। धन्यवाद, नमस्कार। धन्यवाद दोस्तों, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।